इस वीडियो में दिखाई जाने वाले सभी पाक्रकालपनिक हैं इसका किसी भी जाती धर्म या किसी भी सम्मूख से सम्मधित कोई भी रिलिजनेशेट नहीं है अगर यह किसी से सम्मधित पाया जाता है तो अब असे संयोग मात्र होगा यह वीडियो एडूकेशन परपस के लिए बनाया जा रहा है इसे दिल पे ना ले और नहीं इसे किसी के साथ आप किसी भी परकार का गलत वेवार करें धन्यवाद झालत पाकर भी बनाया जाप झालत वेवार का बनाया जाब जाब जावाद झाल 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 नमस्कार दोस्तों आप सभी कास सवागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी जो कि 2020 में रिजवी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्थिक का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केप आफ गुड फिल्म्स और फॉक्स स्टार स्टुडियो जे के तहट फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोड़क्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर सखेलपात्र खेत्रपाल तासाब भामरा के साथ मिलकल पट्टे कता लिखी जिसमें सामजी ने पट्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरी 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लगश्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्त फिल्म है जो की बहत्रिन फिल्मा में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जवरदस्त एक्टिंग हुई हैं यह डिजनी प्लस होट स्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनिट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओपिल पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजे नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाक़ी मूवी ने काफी जानदार सांदार गजवरदर्ष रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप चे किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है तो ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उद्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और क्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा राजे सर्मा अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर प्रमुक भूमिका निवाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेग्ति का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केफ ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टडियो जे के तहर फिल्म का निर्मान भी किय तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोड़क्शन कंपनी तुसार एंटरेटेंडमेंट हाउस और सबीना एंटरेटेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी असपर सखेल पात्र खेतरपाल तासाभ भामरा के साथ मिलकल पठ्टे कता लिखी जिसमें साम जी पट्टेका था और समवादों को हिंदी संस्क्रेण में डाला फिल्म की घोषना जनवरी 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्षमि फिल्म जो है वो अक्षेकमार और कियरा अडवाने का जबरदस्ट फिल्म है जोके बहत्रेन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई हैं यह डिजनी प्लस होट इस्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवदी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्सों के पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसी लगे थी क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाक़ी मुवी काफी जानदार सांदार गजवदर्ष्ट रहे हैं तो आप जरूर बताइएगा मैं मिलता हूं आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है तो ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी जो कि 2020 में रेज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक इसमें अक्षे कुमार और 11 अडवान ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा राजेस्तरमा अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्थी का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केप आफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियो जे के तहद फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोड़क्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिलकल पट्टे कता लिखी जिसमें सामजी ने पट्टे का था और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है यह से एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओपिल पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाकई मुवीं काफी जानदार जानदार गजवरदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूं आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं ठीक है, ठीक है, तो ठीक है, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी, जो कि 2020 में रेज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है, जिसे की राघव ल कामिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग, इसमें अक्षे कुमार और 11 अडवान ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुख भूमी का निभाते हैं, फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दिगर्द घूमती है, जिस पर एक ट्रांजेक की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ, लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी असपर्स खेलपात्र, खेत्रपाल, तासाब भामरा के साथ मिलकल पठ्टे कता लिखी, जिसमें साम जी ने पठ्ट मार्श 2020 में समापत होई थी, लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है, जो कि बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है, और अलग-अलग लोगों के द्वारा, अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं, और काफी अदस्ट एक्टिंग हुई है, यह डिजनी प्लस हौट इस्टार पर आप देख सकते हैं, इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है, और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज हुई थी, इसका भासा हिंदी रखा गया है, और यह फिल्म जो है, वह अच्छी खासी बॉक्स ओपी पर कम भी किया था, इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेगी, अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं, तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगी थी, क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी, और काफी नई वीडियो में, तब तक के लिए जैहिन, जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में, चलिए ठीक है, ठीक है, तो ठीक है, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्ष 2020 में रीज भी एक भारते हिंदी भासा की होरर कोमेडी फिल्म है जिसे कि रागफ लॉरेंच के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उद्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और 11 अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं। फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती हैं जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्टी का भूत सवार हो जाता है। फिल्म की घोषना जनवरी 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी। लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है। और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है। यह डिजनी प्लस हॉट इस्टार पर आप देख सकते हैं। इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज वी थी। इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्सों के पर कमाई भी किया था। इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी। अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसी लगे थी। क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाकई मुवीं काफी जानदार सांदार गजवदस्त रहे हैं। तो आप जरूर बताइएगा मैं मिलता हूँ आपसे किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिन जय भारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में। चलिए ठीक है। तो ठीक है। नमस्कार दोस्तूं आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की होरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फि कर और सरद के लेकर प्रमुक भूमी का निवाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्स के इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेग्धिक का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केप ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स स्टार स्टुडियो जे के तहर फिल असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिलकल पट्टे कता लिखी जिसमें सामजी ने पट्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रेण में डाला फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्मों में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के दौरा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है यह 41 मिनिट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्सों के पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसी लगे थी क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी बी भी है और वाकवी मुवीं काफी जानदार सांदार गजवरदस्त रहे हैं तो आप ज़रूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है तो ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रेज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और न अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजय सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुख भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्स के इर्दिगिर्द भूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्तिक का भूत सवार हो ज पनी तुछार एंडेंडमेंट हाउस और सबीना एंडेंडमेंट के साथ लॉरंस ने परहाद सामजी असपर स खेल पात्र, खेत्रपाल, तासा बभाम्रा बिच्ट्र पट्टत्य पट्टे कदा लिखिए जिस में सामजी ने पट्टे कदा और समवादों को हिंदी संस्क्र में डाला फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो की बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है यह डिज लगवदी एक घंटा 41 मिनिट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज भी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ऑफिल्म पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाकई मूवीं काफी जानदार सांदार गजवरदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं ठीक है, ठीक है, तो ठीक है, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी, जो कि 2020 में रेज भी एक भारत्य हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है, जिसे की राघव ल के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है, जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है, उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग, इसमें अक्षे कुमार और क्यारा अडवानी ने, जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्व इसमें कुमार ने अपने केफ ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियोजे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया, तुसार कपूर की नई लॉंच की गई प्रोड़क्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ, ल फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी, जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त होई थी, लक्स में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवाने का जवरदस्ट फिल्म है, जो के बहत्रिन फिल्मों में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है, यह डिजनी प्लस होट इस्टार पर आप देख सकते हैं, इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनिट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज हुई थी, इसका भासा हिंदी रखा गया है, और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओपिल पर कमाई भी किया था, इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी, अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं, तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसी लगे थी, क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी, और काफी मूवी अच्छी भी है, और वाकई मूवी ने काफी जानदार सांदार गजवदस्त रहे हैं, तो आप जरूर बताईएगा, मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में, ठीक है, तो ठीक है, नमस्कार दोस्तों, आप सभी कास स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी, जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है, जिसे की रागव लॉरें अंचना 2011 की रिमेक, इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने, जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं। फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती हैं, जिस पर एक की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ, लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर्स खेलपात्र, खेत्रपाल, तासाब भामरा के साथ मिलकर पट्टे कता लिखी, जिसमें सामजी ने पट्ट से 2020 में समाप्त हुई थी, लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है, जो के 72 फिल्मों में से एक फिल्म है, और अलग-अलग लोगों के द्वारा, अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं, और काफी जवरदस्ट ए आप देख सकते हैं, इसकी कुल अवदी एक घंटा 41 मिनट की है, और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज वी थी, इसका भासा हिंदी रखा गया है, और यह फिल्म जो है, वह अच्छी खासी बॉक्स ओपिल्म पर कमाई भी किया था, इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई काई चीजे नही नही देखने को मिलेंगी, अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं, तो बताइएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसी लगी थी, क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी, और काफी मुवी अच्छी भी है, और वाकई मुवी हैं, काफी जानदार, सांदार गजवरदर्ष्ट रहे हैं, तो आप जरूर बताइएगा, मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए, जैहिन, जैभारत, मिलते हैं, दूसरी वीडियो में, चलिए ठीक है, ठीक है, तो ठीक है, नमस्कार दोस्तों, आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में, दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी, जो कि 2020 में रेज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडिय फिल्म है, जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा ल अक्षे कुमार और क्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुख भूमी का निभाते हैं। फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दिगिर्द भूमती हैं जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्तिक का भूत सवार हो अंटर्टैन्मेंट हाउस और सविनाएंटर्टैन्मेंट के साथ लोरेंच ने फ्रहाद सामजी अस्पर्स खेलपात्र खेटरपाल तासाब भामरा के साथ मिलकल पठेकता लिखी जिसमें सामजी ने पठेकता और समवादों को हिंदी संस्क्रेन में डाला। फिल्म की अप्रिल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मि फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवाने का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई हैं यह डिजनी प्लस होट इस्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज भी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी वोक्स ओपिल्पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई यह अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नइइढ़े को मिलेंगी अगर आप इस मुवी हैं तो बताइए का फिरों कि मुए आपको कैसे लगी थी जैहिंत, जैभारत मिलते हैं दूसरी विडियो में चलिए ठीक है ठीक है? तो ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस विडियो में हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की होरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक इसमें अक्षे कुमार और 11 अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुख भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती हैं जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्थिक का भूत सवार हो जाता है। अक्षे कुमार ने अपने केप ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टिडियोजे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया। तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कमपनी तुसार एंटरेटेंडमेंट हाउस और सवीना एंटरेटेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी असपर सखेल पात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिलकल पट्टे कता लिखी। जिसमें साम जी ने पट्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रण में डाला। फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी। लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्मा में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई हैं यह प्लस होट इस्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवदी एक घंटा 41 मिनिट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओपिल पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाक़ी मूवी आपको काफी जानदार सानदार गजबदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा, मैं मिलता हूँ आपचे किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन, जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है, ठीक है? तो ठीक है नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की होरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फि कर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निवाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द भूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेग्दिक का भूत्सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केफ ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स स्टार स्टुडियो जे के तहर फिल असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाब भामरा के साथ मिलकल पट्टे कता लिखी जिसमें सामजी ने पट्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रेण में डाला फिल्म की घोसना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समापत हुई थी लक्ष्वी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अड़वाने का जवर्दस्ट फिल्म है जो की बेहत्रिन फिल्मों में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जबरदस्त एक्टिंग हुई है यह डिजनी प्लस होट स्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनिट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओफिस पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगी थी क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाकई मूवी हैं काफी जानदार सानदार गजवरदस्त रहे हैं तो आप ज़रूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आपसे किसी नई विडियो में तब तक के लिए जैहिल जै भारत मिलते हैं दूसरी विडियो में चलिए ठीक है ठीक है तो ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फ कर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निवाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द भूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेग्ति का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने कैफ ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स स्टार स्टडियो जे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटरेटेंडमेंट हाउस और सबीना एंटरेटेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिलकल पठ्टे कता लिख जिसमें साम जी ने पठ्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरी 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडबानी का जबढ़दस्ट फिल्म है जो के बहत्रेन फिल्मा में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के दुबरा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जबढ़दस्त एक्टिंग हुई है यह डिजनी प्लस हॉट इस्टार पर आप देख सकते हैं। इसकी कुल अवदी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज वी थी। इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओपिल पर कमाई भी किया था। इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेगी। अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसी लगे थी। क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाक़ी मुवीं काफी जानदार सांदार गजवदर्ष्ट रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है तो ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रेज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देसन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक इसमें अक्षे कुमार और 11 अडवान ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा राजे सर्मा अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निवाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्ति का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने कैफ और फूर्ट फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टडियोजे के तहद फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटरेटेंडमेंट हाउस और सबीना एंटरेटेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर सखेलपात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिल्कल पठ्टे कता लिखी जिसमें सामजी पठ्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरी 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है यह 41 मिनिट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्सों के पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसी लगे थी क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाक़ी मूवी में काफी जानदार सांदार गजवरदर्ष्ट रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत मिलत ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा ल इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजय सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द भूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्टिक का भूत सवा हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केफ ऑफ वुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियो जे के तहद फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कपूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटेटेंडमेंट हाउस और सबीना एंटेटेंडमेंट के स लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिलकल पठेकता लिखी जिसमें सामजी ने पठेकता और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है यह अलग फिल्म है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज वी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ऑफिल्म पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाकवी मूवी ने काफी जानदार जानदार गजवदस्त प्रहे हैं तो आप ज़रूर बताईएगा मैं मिलता हूं आपके किसी नई वीडियो में तब-धक के लिए जैहिन जैभारत दू दूसरी वीडियो में, चलिए ठीक है, ठीक है, तो ठीक है, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी, जो कि 2020 में रेज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी जिसे की राघवर लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है, जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है, उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक, इसमें अक्षे कुमार और क्यारा अडवानी ने, जबकि आईसा रज्जामिस का भूत सवार हो जाता है, अक्षे कुमार ने अपने केट ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टिडियो जे के तहद फिल्म का निर्मान भी किया, तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी, तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंट जिसमें साम जी ने पट्टेकाता और समवादों को हिंदी संस्क्रेण में डाला, फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी, जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी, और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी, लक्ष में फिल्म जो है, वो अक्षे कुमार और कियरा अडवाने का जबरदस्ट फिल्म है, जो कि बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है, और अलग-अलग लोगों के द्वारा, अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं, और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है, यह डिजनी प्लस होट इस्टार पर आप देख सकते हैं, इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनिट की है, और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज भी थी, इसका भासा हिंदी रखा गया है, और यह फिल्म जो है, वह अच्छी खासी बॉक्स ओपिल्म पर कमाई भी किया था, इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी, अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं, तो बताइएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगे थी, क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी, और काफी मूवी अच्छी भी है, और वाकई मूवी में काफी जानदार, सानदार, गज़वदस्त रहे हैं, तो आप जरूर बताइएगा, मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए, जैहिन, जैभार मिलते हैं दूसरी वीडियो में, चलिए ठीक है, ठीक है, तो ठीक है, नमस्कार दोस्तों, आप सभी काफ स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी, जो कि 2020 में रेजवी एक भारते हिंदी भासा क की हौरर कोमेडी फिल्म है, जिसे की राघव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है, जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है, उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग, इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुख भूमी का निवाते हैं, फिल्म एक ऐसे सक्स के इर्दगिर्द भूमती है, जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्दिक का भूत सवार हो जाता है, अक्षे कुमार ने अपने केफ आप गुड़ फिल्म्स और फॉक्स स्टार स्ट्डियो जे के तहद फिल्म का निर्मान भी किया, तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ, लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी, असपर्स खेलपात्र, खेत्रपाल, तासाब, भामरा के साथ मिलकल पट्टे कता लिखी, जिसमें साम जी ने पट्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रण में डाला, फिल्म की घोषना जनवरी 2019 में की गई थी, जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी, और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी, लक्ष में फिल्म जो है, वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है, जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है, और अलग-अलग लोगों के द्वारा, अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं, और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है, यह डिजनी प्लस हॉट इस्टार पर आप देख सकते हैं, इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है, और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी, इसका भासा हिंदी रखा गया है, और यह फिल्म जो है, वह अच्छी खासी बॉक्स ओपि पर कमाई भी किया था, इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजे नही नही देखने को मिलेगी, अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं, तो बताइएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसी लगी थी, क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी, और काफ मिलता हूं आपके किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए, जै हिन, जै भारत, मिलते हैं दूसरी वीडियो में, चलिए ठीक है, ठीक है, तो ठीक है, नमस्कार दोस्तों, आप सभी कास स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में, दोस्तों, आज की इस वीडियो में ह भारतिय हिंदी भासा की होरर कोमेडी फिल्म है जिसे की राघव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और 11 अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजेस्तरमा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं। फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती हैं जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्थी का भूत सवार हो जाता है। तासाव भामरा के साथ मिलकल पठेकता लिखी जिसमें सामजी ने पठेकता और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला। फिल्म की घोषना जनवरी 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी। लक्ष्मि फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्मों में से एक फिल्म है। और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है। यह डिजनी प्लस होट श्टार पर आप देख सकते हैं। इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज वी थी। इसका भासा हिंदी रखा गया है। और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी वॉक्स ओपिल पर कमाई भी किया था। इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी। अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसे लगे थी। क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाकई मुवीं काफी जानदार सांदार गजवरदस्त रहे हैं। तो आप जरूर बताइएगा मैं मिलता हूँ आपसे किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए जै हिन, जै भारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में। चल्य है ठीक है। तो ठीक है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी, जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है, जिसे की राघवर लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है। प्रद के लेकर प्रमुक भूमी का निवाते हैं। फिल्म एक ऐसे सक्स के इर्दगिर्द घूमती हैं जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेग्धिक का भूत सवार हो जाता है। खेल पात्र, खेत्रपाल, तासाव, भामरा के साथ मिलकर पट्टे कता लिखी। जिसमें सामजी ने पट्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रेण में डाला। फिल्म की घोसना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी। लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्मों में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई हैं यह डिजनी प्लस होट स्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है और ये 9 नमबर 2020 को रिलीज वी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी वॉक्स ओपिस पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजे नई-णई देखने को मिलेगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाकई मूवी हैं काफी जानदार, सांदार, गजवरदर्ष रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आपसे किसी नई बीडियो में तब तक के लिए जैहिन, जैभारत मिलते हैं दूसरी बीडियो में चलिए ठीक है ठीक है तो ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रेजवी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की राघव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजयस्तरमा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दिगिर्द भूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्थिक का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केफ आफ बुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियोजे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कपूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिलकल पठेकता लिखी जिसमें सामजी ने पठेकता और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है यह गंटा 41 मिनट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज वी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओपिल्म पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाकई मूवीने काफी जानदार गजवरदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आपके किसी नए विडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी व तो ठीक है, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी, जो की 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है, जिसे की राघव लॉरेंस के द्वार लिखा और निर्देशित किया गया है, जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है, उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक, इसमें अक्षे कुमार और क्यारा अडवानी ने, जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं, फिल्म एक ऐसे सक्स के इर्दगिर्द भूमती है, जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्थी का भूत सवार हो जाता है, अक्षे कुमार ने अपने कैप ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स स्टार स्टिडियो जे के तहर फिल्म क असपर सखेल पात्र, खेत्रपाल, तासाब भामरा के साथ मिलकल पठेकता लिखी, जिसमें सामजी ने पठेकता और समवादों को हिंदी संस्क्रण में डाला, फिल्म की घोशना जनवरी 2019 में की गई थी, जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी, और जबरदस्ट फिल्म है, जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है, और अलग-अलग लोगों के द्वारा, अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं, और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है, यह डिजनी प्लस होट इस्टार पर आप देख सकते हैं, इसकी कुल लवधी एक घंटा 41 मिनिट की है, और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज हुई थी, इसका भासा हिंदी रखा गया है, और यह फिल्म जो है, वह अच्छी खासी बॉक्सों के पर कमाई भी किया था, इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलें अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं, तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगे थी, क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी, और काफी मूवी अच्छी भी है, और वाकई मूवीं काफी जानदार सांदार गजवदस्त रहे हैं, तो आप जरूर बताईएगा, मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए, जैहिन, जैभारत, मिलते हैं, दूसरी वीडियो में, चलिए ठीक है, ठीक है, तो ठीक है, नमस्कार दोस्तों, आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में, दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी, जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है, जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लि अक्षे कुमार और क्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं। फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती हैं जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्तिक का भूत सवार हो ज सारंटेंडमेंट हास और सभीना एंटेंडमेंट के साथ लारंस ने फ्रहाद सामजी असपर्स खेलपात्र, खेत्रपाल, ताशाव, भामराप के साथ मिलकल पट्टे कता लिखी जिसमें सामजी ने पट्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रेण में डाला। फिल्म की गोसना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवाने का जवर्दस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्मों में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जवर्दस्ट एक्टिंग हुई है यह डिजनी प्लस हौट स्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज वी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओपिस पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजे नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसी लगे थी क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाक़ी मुवीं काफी जानदार सांदार गजवरदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आपसे किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है तो ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और जिसित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्दैसन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा राजे सर्मा अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर प्रमु फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियों के तहर फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कपूर की नए लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिलकल पठेकता लिखी जिसमें साम जी ने पठेकता और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोसना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समापत हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्मों में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है यह डिजनी प्लस होट इस्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज वी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओपिल पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसी लगे थी क्योंकि यह movie काफी अच्छी movie थी और काफी movie अच्छी भी है और वाकई movie ने काफी जानदार सांदार गजवदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूं आपसे किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जै भारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है तो ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी काफ स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडिय फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक इसमें अक्षे कुमार और 11 अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुख भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्थी का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केप आफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियोजे के तहद फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोड़क्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर सखेलपात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिलकल पट्टे कता लिखी जिसमें सामजी ने पट्टे का था और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरी 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है यह 21 मिनिट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओफिल्म पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसे लगे थी एक क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाक़ी मुवी में काफी जांधार जांधार गजवरदर्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूं आप चे किसी नई बीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है तो ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी जो कि 2020 में रेज भी एक भारत्य हिंदी भासा की हॉरर कोमेडी फिल्म है जिसे की राघव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुख भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्ष के इर्दिगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्थी का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने कैफ आफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियोजे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटेइन्मेंट हाउस और सबीना एंटेइन्मेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर सखेल पात्र खेत्रपाल तासाब भामरा के साथ मिल्कल पठेकता लिखी जिसमें सामजी ने पठेकता और समवादों को हिंदी संस्क्रेण में डाला फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवाने का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई हैं यह ड एक तालिस मिनिट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज वी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी वॉक्स ओपी पर कमाई भी किया था कि इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर यह मूवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाक़ी मुवी ने काफी जानदार सांदार गजवरदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है तो ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो की 2020 में रेज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर प्रिदेशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और 11 अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा राजे सर्मा अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुख भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगि योजे के तहद फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिलकल पठेकाता लिखी जिसमें साम जी ने पठेकाता और समवादों को हिंदी संस्क्रण में डाला फिल्म की घोषना जनवरी 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समापत हुई थी लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है यह 40 मिनिट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्सों फिल्म पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी है अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसी लगी है क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाक़ी मुवीं काफी जानदार सांदार गजवदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है तो ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रेज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और 11 अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा राजे सर्मा अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमु गुड़ फिल्म्स और फॉक्स इस्टार स्टुडियोज के तहद फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटेंडमेंट हाउस और सबीना एंटेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी असपर्स खेलप खेत्रपाल तासाब भामरा के साथ मिलकल पट्टेकता लिखी जिसमें साम जी ने पट्टेकता और समवादों को हिंदी संस्क्रण में डाला फिल्म की घोसना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समापत होई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवाने का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है यह गंटा 41 मिनिट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ऑफिल्म पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाकशी मूवीएं काफी जानदार ताव गजवरदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूं आपसे किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत मिलते हैं ठीक है तो ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रेज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्व कामिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और क्यारा अडवान ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा राजे सर्मा अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक् परकफूर की नई लॉंच की गई प्रोड़क्शन कंपनी तुसार एंडटेन्मेंट हाउस और सविना एंडटेन्मेंट के साथ लॉरेंस रेंफ्रहाद साम जी असपर्स खेल पात्र खेत्रपाल ताशाब भामरा के साथ मिल्कल पठ्टेकता लिखी जिसमें साम जी ने अप्रिल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समापत हुई थी लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है यह डिजनी प्लस होट इस्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स को फिल पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी औ और वाकई मूवी में काफी जानदार सांदार गजवदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताइएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है तो ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा राजे सर्मा अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर प्रमुक भूमिका निवाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्ति का भूत्सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केफ ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियो जे के तहर फिल्म का निर्मान भी क लिया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाब भामरा के साथ मिल्कल पट्टे कता लिखी जिसमें स सामजी ने पट्टे का था और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला। फिल्म की घोषना जनवरी 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा जबर्दस्ट फिल्म है जो की बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जबर्दस्ट एक्टिंग हुई है यह डिजनी प्लस होट इस्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल कॉमबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओपिस पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजे नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसी लगे थी क्योंकि यह movie काफी अच्छी movie थी और काफी movie अच्छी भी है और वाक़ यह movie हैं काफी जानदार सांदार गजवरदर्षत रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जै भारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है तो ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रेज भी एक भारते हिंदी भासा की होरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा राजे सर्मा अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर प्रमुक भूमिका निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्स के इर्दिगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्ति का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केफ ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियो जे के तहर फिल्म का निर्मान भी क लिया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंड्मेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंड्मेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाब भामरा के साथ मिल्कल पठ्टे कता लिखी जिसमे साम जी ने पठ्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवाने का जबरदस्त फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्मा में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जबरदस्थ एक्टिंग हुई है यह डि प्लवदी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज वी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी वॉक्स ओपिस पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाकई मुवी ने काफी जानदार सांदार गजवरदस्ट रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप चे किसी नई वीडियो में तब तक लिए जैहिन जै भारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है तो ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रेज भी एक भारते हिंदी भासा की होरर कोमेडी फिल्म है जिसे की राघवर लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उद्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और कियारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्स के इर्दगिर्द भूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेग्धिक का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने कैप आफ गुड फिल्म और फॉक्स रेड्मिन के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी असपर सखेल पात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिलकल पट्टे कता लिखी जिसमें साम जी ने पट्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रण में डाला फिल्म की घोशना जनवरी 2019 में की गई थी जबकि मुखे फ वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो की बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई हैं यह डिजनी प्लस होट इस्ट 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ऑफिल्म पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं त काफी मूवी अच्छी भी है और वाकई मूवी ने काफी जानदार सांदार गजवरदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूं आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जै हिल्द जै भारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है तो नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उद्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निवाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्दिक का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केफ ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स स्टार स्टुडियोजे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोड़क्शन कंपनी तुसार एंटरेटेंडमेंट हाउस और सबीना एंटरेटेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिलकल पठेकता लिखी जिसमें सामजी ने पठेकता और समवादों को हिंदी संस्क्रेण में डाला फिल्म की घोसना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समापत हुई थी लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है यह 41 मिनिट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ऑफिल्म पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसी लगे थी क्योंकि यह movie काफी अच्छी movie थी और काफी movie अच्छी भी है और वाक़ी movie ने काफी जानदार सांदार गजवरदर्ष्ट रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है तो ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की होरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा राजे सर्मा अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर प्रमुक भूमिका निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्स के इर्दगिर्द भूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्ति का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केफ ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियो जे के तहर फिल्म का निर्मान भी कि तुसार कपूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कमपनी तुसार एंटरटेंडमेंट हाउस और सविना एंटरटेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिलकल पठेकता लिखी जिसमें सामजी ने अप्रिल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मि फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवाने का जबरदस्ट फिल्म है जू के बहत्रिन फिल्मों में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है यह डिजनी प्लस होट इस्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज वी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी वोक्स पिर पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताइएक जरूर कि यह मुवी आपको कैसे लगी तो क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और प्रिजानदार सांदार गजवरदस्त प्रहे हैं तो आप जरूर बताइएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है तो ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रेज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और 11 अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा राजे सर्मा अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमु गुड़ फिल्म्स और फॉक्स स्टार स्टुडियोज के तहद फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटरेंडमेंट हाउस और सबीना एंटरेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी असपर्स खेलप खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिलकल पट्टेकता लिखी जिसमें साम जी ने पट्टेकता और समवादों को हिंदी संस्क्रण में डाला फिल्म की घोसना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुख्य फोटोग्राफी अप्रिल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्वी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवाने का जवरदस्ट फिल्म है जो कि बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है यह डिजनी प्लस होट इस्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनिट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज भी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओपिल्म पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजे नहीं नहीं देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाकई मूवीं काफी जानदार सांदार गजवदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दू तो ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लि में इसमें अक्षे कुमार और क्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निवाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्तिक का भूत सव बनी तुसार एंटरेंडमेंट हाउस और सबीना इंटरेंडमेंट के साथ, लोरेंज ने फ्रहाद साम जी असपर सह खेलपात्र, खेत्रपाल, ताशाव, भामुरा के साथ मिलकल पठ्थे कता लिखी जिसमें साम जी ने पठ्थे कता और सम्वादों को हिंदी संस्क्रेन मे की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रिल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवाने का जवर्दस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जवर्दस्ट एक्टिंग हुई है यह डिजनी प्लस होट इस्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका लभासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओपिस पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मुवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मुवी अच्छी भी हैं और वाकषी मुवी काफी जानदार सांदार गजवरदर्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक ये लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी झाल झाल झाल